बाढ़े 4000 से उपर मुसल्मान औरते अकेले हच पर जा रही है चीक है सौधी अर्बिया के क्राउंड प्रिंस ने भारक की सरकार को ये पूरा पूरा प्रॉमिस किया है वाइदा किया है कि ये जो महिलाएं अकेले ये जो खवातीन अकेले हच पर आ रही है इनकी पूरी जिम् ये वही प्रेटिश हैं जिनको हिंदुस्तान के वीरों को उनके गुलामी करके उनकी बाते सुनने पड़ती थी और आज ये वही लोग है जो हमारे भारत के परधार मंतरी को बुला करके इनकी स्थोपों की सलामी दे रहे हैं ये ख्याम किया गया है इन अटनेशनल मीडिया ने एक आर्टिकल पास वह जिसमें लिखा गया के उसे के नए बेस्ट फ्रेंड से मिलिये और वह और कोई नहीं वह इंडिया था और मैं ये देखके शॉक्ड हो गई के ये से कल तक हमारा दोस्ता जब ये से के अडर हमारे ये से केंडिरी है बट कल तक हम देखते थे के युएससे जो कर हमारा सा बहुत प्रेंडी था मागर अब जब से नरींदर मोदी के हमसे हटते ही नहीं और नरींदर मोदी से खतम नहीं हो थी अब भी हम लोग ने डीसे एक वीडियो देगी जो बहुत वाइरल हुई यहां जो बाइडन खुद आके ननीदर मोदी से मिले थे तो वो तो पाकिस्तान के लिए बहुत शोकिंग था कि जो बाइडन जो के हमारे सर पे हमेशा मुसलत रहते हैं और वो ननीदर मोदी से आके मिले थे तो इस बारे में आपकी क्यारा है कि युए से इंडिया को आज पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान के पास था तो मैं यह कहना चाहूंगी आपके पाकिस्तान के तमाम लोगों को और खास करके जो आपके पाकिस्तान में पार्लिमेंट में बैठे वे हैं मैं उनको कहना चाहती हूं कि चांट करके और मक्षन बाजी करके और तलवे में ते दोस थे दोस नहीं थे पाकिस्तान हमेशा टेररिजम इंडस्ट्री रहा है और उनका माइंड सेट वही है अपने पाकिस्तान के सारे नेता मंत्रियों को चलाने के लिए और टेररिस्टों को रोटी और बोटी देने के लिए उनको कुछ लोग बड़े-बड़े कंट्रीस का तल्वा चाटेने की जरूरत पड़ती है एकनोमिकल फाइदे के लिए जिसके लिए वो चाट रहे हैं अब आती है बात हमारे भारत के पर्धान मंत्री वेंगे हमारे भारत के परदान मंत्री एक ऐसे हिंदुस्तानी है जो बहुत छोटे से और करीब से घर से आते हैं जो बहुत ट्रोल हुए थे चाइवाला के नामसे और सबसे ज़्यादा इन कमबक्त मनुस नहसों, पाकिस्तान के नेता मंत्रियों ने सबसे ज़्यादा ट्रोल और मीम बनाया था, जिसमें देखिए हिंदुस्तान के भी मुसल्माणों ने बहुत सपोर्ट किया था, इस ट्रोल और मीम को, हिंदुस्तान के कुस मुसल्माणों ने बहुत ज्यादा अपरा तफ्री मचाने की कोशिश कर रखी है आज तर, जिसको तो हम घर में घुस-गुस करके निकालने की कोशुश में लगे हुए हैं, कानूनी दाइडे के तरीफे से, तो आज वो चाय वाला, आज वो गरिब का बेटा, आज वो जो धूप की तपश को देखा है, जो पेट की भूप को देखा है, आज एक गरिब मा का बेटा, आज भारत का प्रधान मंत्री ही सरफ नहीं है, इस पूरी दुनिया में चान की तरह चमकता हुआ वो सितारा है, वो चान है जिसके साथ सब कोई बैठना चाहता है, कॉंग्रेस की मीटिंग, आप सोचो, कौन कोड हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर इस मीटिंग को अड्रेस किये है, आपको पता है, 21 से 24 तक का जो ये विजट है, उसमें जैसे ही एर इंडिया से उतरेंगे हमारे प्रधान मंत्री, वैसे ही वहाँ पर उनका जैसे 21 तोप को वो अड्रेस करेंगे, जो बेडिन की वाइब जो जिल बेडिन है, उनके साथ उनका डिनर फिक्स हुआ है, और वो भी जिल बेडिन ने उनको इन्वाइज किया है, दा एकनॉमिस्ट जैसे ग्लोबल न्यूज में ये कहा जा रहा है, कि जो बेडिन के बहुत ही अच्छे दोस्त माने जा रहे है, कौन? भारत के परधान मंतरी श्री नरेंद्र दामुतरदास मोती जी, सोचिए हिंदुस्तानियों का सीना कितना चोड़ा हो रहा होगा, कि ये वही ब्रेटिश है, जिनकी कभी ये हिंदुस्तान जो है, वो गुलामी किया करता था, ये वही होग है, जो हमारे भारत के परधान मंतरी को बुला करके 21 तोपों की सलामी दे रहे हैं, और उनकी इतनी प्रसंशा कर रहे हैं, आप सोचो हो के ये चीज आज पूरे चैनल पर दिखाई जा रही है, सिर्फ नैशनल नहीं, इंटरनैशनल ग्लोबल नीउस में चल रहा है, कि भारत के परधार मंतरी के बिना United State of America आगे नहीं बढ़ पाएगा, उनके जो इस्ट्रक्चर है, उनके जो एकनॉमिकल जो जितनी भी पॉइंट्स हैं, वो फुल्फिल नहीं हो पाएंगे, बिना मोधी जी के बिना भारत के साथ दोस्तिक किये, आप सोचो के एक ऐसा इनसा जो गुज्रात के एक छोटे से घर से गरीब घर से आया है, और भारत का प्रधान मंतरी बना है, और करोडों मुसलमानों ने जिसको बहुत ज्यादा हर्ड किया, emotionally हर्ड किया है, mentally हर्ड किया है, लेकिन आज वो मुसलमानों के लिए भी बिना कास्ट और क्रीट को सामने करके यह भारत का प्रधान मंत्री हरे घर में योजनाय पहुंचा रहा है क्या वो योजनाओं को कोई आस्विकार कर सकता है कोई इंकार कर सकता है तो यह है हमारे भारत के प्रधान मंत्री जिनकी नजर में कोई जलन हसद यह सारी चीजे कुछ भी नहीं है आपको पता है कि इ यूएस को के जो जितने भी फ्रेंडली कंट्रीज थे, Canada बोल लीजिये, बाकि आप बहुत सारे कंट्रीज को बोल लीजिये, अब वो इतने स्ट्रॉंग और इतने वालुबल नहीं रहे हैं, जो अमेरिका की सारी चीजों को हैंडल कर सकते हैं, या अमेरिका को वो बैक्बॉ इस करने के बाद ये साबित हो जाएगा कि अमेरिका बिना हिंदुस्तान के कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। आपका हम तहे दिल से फ्रांस के अंदर वेलकम करते हैं। तो जब मैंने ये पॉछ पब्लिक रिव्यूज दिए, पॉछ पूछा पाकिस्तानी तो उन्होंने का बोगडा हम तो उन्हें मुस्लिम मानते ही नहीं है। और दूसरा उन्होंने कहा के ऐसे मुसलिम्स को तो वै लेकिन पाकिस्तान के मुस्लिम में मिज्योरिटी नहीं करती वाई क्यों देखे उनीच सो तीस से लेकर के दो हजार तेईस तक मुसल्मानों ने अपने दिमाग में ये चीज अटाकर रखी है कि अगर बहुत ज्यादा एडुकेशन आ जाएगा बहुत ज्यादा हिंदुस्तान की गलियों में महिलाएं पढ़ लेंगी मुसल्मान के दिमाग में अगर शिक्षा आ जाएगी तो ये जो हदीस का जो पत्वा है ना ये जो जुट लूच जो जुटा लुच्चा जो इस्टोरी है ना ये ये लोग पहला नहीं पाएंगे और स्प्रेट नहीं कर पाएंगे मैं और एक बात आपको कहना चाहती हूं नहस और मन्हूस है वो मुसल्मान हिंदुस्तान के जो इकनॉमिकल इंप्रूव्मेंट डी जी पी ग्रोथ और तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान का सारा लाब तो उठा रहे हैं पर मुझ से सिर्फ और सिर्फ सांप की तरह जहर उग एसे एंटी नैशनल मुसल्मान को धर दबोज करके जेल की सलाकों में डाला जाएगा बिलकुल डाला जाएगा जो भी हमारे हिंदुस्तान की धर्ती पर हिंदुस्तान का खाकर हिंदुस्तान की अबो हवा में रह करके हिंदुस्तान की ठाली में खाकर के हिंदुस्तान में अपनी बहु बेटियों को इज़त से रख करके अगर हिंदुस्तान के खिलाफ एक लफ्ज भी बोलेगा और हिंदुस्तान की शान्ती को भंग करने की कोशिश करेगा उसकी जगध सिर्फ और सिर्फ जेल हो कारुनी कारवाई होगी एंटी नाशनल स्टेटमेंट हम बरदाश नहीं करेंगे पकिस्तान बोलेगा बड़ी बड़ी बोली और हम बैठ करके यहां पर हम सुनेंगे वो जमाना लद गया वो जमाना चला गया वो मौनवरत की सरकार जो 9 सार पहले थी ना तब हिंदुस्तानी की नजरे जुके हुए थी आज ये नरेंद्र दामोदर्दास मोदी के का स्मार्ट इंडिया है डिजिटल इंडिया है नया इंडिया है यहां महिलाओं को आवाज दी गई है प्लाटपॉर्म दिया गया है और कहा गया है कि अगर तुम मुसलिम हो तो मुसल्मान के हिसाब स तुम बात कर सकती हो एक अफवा उड़ी थी कि अगर राम मंदर बन गया हिंदुस्तान में तो सौधी अर्बिया तेल नहीं देगा सौधी अर्बिया तेल नहीं देगा अब तो बात ऐसी आ गई है कि मुस्लिम कंट्री दुबई में इतना बड़ा मंदर बन रहा है इतना बड़ा मंदर बन रहा है जितना बड़ा मंदर इस पुरी डुनिया में नहीं अब बात आती है कि सर्फ और सर्फ आठ दिन पहले आठ जो अकेले हज पर जाना चाहती है वो जा सकती है जाड़े 4000 से उपर मुसल्मान औरते अकेले हज पर जा रही है चीक है सौधी अर्बिया के क्राउंड प्रिंस ने भारत की सरकार को ये पूरा पूरा प्रॉमिस किया है वाइदा किया है कि ये जो महिलाएं अकेले ये जो ख की चीज़ की हम खड़े रहेंगे वह भारत का प्रधान मंत्री जो छोटी छोटी बच्चियों के पैर को अपने हाथ से धोता है वह भारत का प्रधान मंत्री जो मन की बात करता है अपने अपने भारत के तमाम लोगों के साथ डायरेक्ट इंट्राक्ट करता है उनके दिल म में उनके दिमाग में घर बनाता है वो भारत का परधानमंत्री जो इस देश की जनता को जनता नहीं अपना परिवार समझता है मैं पूछना चाहती हूँ पाकिस्तान के धरकी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से और मैं पूछना चाहती हूँ अभी मौजूदा जो प्राइम मिनिस्टर है क्या उन्होंने कभी भी अपनी जनता से इंटराक्ट करने की कोशिश की है क्या उन्होंने अपने अपने पाकिस् पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने कभी भी पाकिस्तान की बच्चियों के लिए एडुकेशन के लिए उन्होंने कोई एक ऐसा फत्वा जारी किया है कि हर लड़की को हायर सेकंडरी तक पढ़ना पड़े का तभी निका होगा अधर्वाइस निका नहीं होगा ऐसा कुछ क कि आई है आज मैं लेकर आई हो ना बहुत खुबसूरत चीज लेकर के आई है यह क्या है पैन शिक्षा को रान का पहला वड़ एक्राइब को रान का पहला वड़ एक्राइब को रान का पहला वड़ एक्राइब शिक्षित हो जाओ क्यूंकि जिस दिन मुसल्मान शिक्षि के पाकिस्तान के हलात और पाकिस्तान के लोगों की सोच बदल जाए